हरे कृष्णा। आपका ये प्रश्न बड़ा महत्वपूर्ण है और बड़ा विशेष है। हम पिछले जन्म क्यों भूल जाते हैं? देखिए, समझने की बात है। इस जन्म में भी कभी हम बहुत भय की स्थिति से गुजरते हैं या कष्ट की स्थिति से गुजरते हैं तो हम कई चीज़ें भूल जाते हैं। आप अनुमान लगाइए, एकदम से बम का धमाका हो तो आपको कुछ भी ध्यान नहीं आएगा, कोई भी चीज़ आपके दिमाग में नहीं आएगी उस समय। और फिर आपसे अगर पूछा जाए कि क्या हुआ, कैसे हुआ, तो कई चीज़ें आपको याद नहीं रहेंगी। इसी प्रकार से जैसे इस जीवन में हम कई चीज़ें भूल जाते हैं, इसी प्रकार से जब हमारी मृत्यु होती है और मृत्यु के बाद दोबारा जन्म होता है, जैसा गीता शास्त्रों में बताया गया है कि जिसकी मृत्यु होती है उसका जन्म भी होता है दोबारा। तो ऐसी सिचुएशन में बीच में क्या स्थिति बनती है, व्यक्ति जो है कई चीज़ें पिछले जन्मों का सब कुछ भूल जाता है। खास करके जब जीव माता के गर्भ में रहता है, नौ महीने बड़े कष्ट में रहता है, और नौ महीने के उपरांत जब माता के गर्भ से जीव बाहर आ रहा होता है तो उस स्थिति में कुछ समय के लिए जीव की सांस जो है रुक जाती है। और ऐसा शास्त्र में, भागवत में बताया गया है कि उस समय, उससे पहले उसको सौ जन्मों की अपनी सारी स्मृति होती है, परंतु थोड़े से समय के लिए ये सांस रुकने के कारण जो उसको कष्ट होता है वो सब चीज़ भूल जाता है। और जब उसका जन्म होता है तो उसके लिए एक नई ज़िंदगी प्रारंभ हो जाती है। तो ये चीज़ जो है ये भगवान का ही अरेंजमेंट है। भगवान ने इस प्रकार से प्रकृति बनाई है। और आप देखिए कि ये प्रकृति भगवान ने इसलिए बनाई है क्योंकि अगर आपको सौ जन्मों का याद हो और हर जन्म में आपको मृत्यु पे जो कष्ट होता है उसकी भी स्मृति हो जाए, तो क्या आप इस जीवन में जीवन जी सकेंगे? आपको सदा भय सताता रहेगा। भय अभी भी है मृत्यु का, हर व्यक्ति को भय, एक चींटी को भी अगर आप जो हैं वो आ, मारने का प्रयास करेंगे तो वो रिटेलिएट करेगी, भागेगी, परेशान होगी। और हर जीव को भय होता है मृत्यु का। क्यों? क्योंकि पिछले जन्म में उसने मृत्यु सहन की होती है।
तो इसलिए <clears throat> भगवान का ये अरेंजमेंट है कि हम जो हैं पिछले चीज़ों को सब कुछ भूल जाएं। और हम इस जन्म में जब भी आते हैं तो हमारे जो पिछले जन्म में जो कर्म हैं उनका रिएक्शंस भोगने के लिए आते हैं, उनके फलों को भोगने के लिए आते हैं। ये भगवान ने ऐसी सिलसिला बनाया हुआ है। ऐसा नहीं है कि कोई व्यक्ति जो है, हर एक व्यक्ति जो है वो पिछले जन्म का या पिछले जीवन का सब कुछ विस्मरण करेगा, ऐसा नहीं है, भगवान के ऊपर है। गीता में भगवान ने पंद्रहवें अध्याय के पंद्रहवें श्लोक में कहा है, सर्वस्य चाहम हृदय सन्निविष्टो मतः स्मृति ज्ञान अपोहनम च, कि मेरे से ही स्मृति और विस्मृति आती है, मैं सबके हृदय में विराजमान हूँ। तो भगवान चाहें तो आपको सारा स्मरण करा सकते हैं। श्रीमद् भागवत में वर्णन आता है किस प्रकार से भरत महाराज, जो एक चक्रवर्ती राजा थे, सब कुछ घर बार छोड़ करके वन में चले गए आत्म साक्षात्कार के लिए, जो मनुष्य जीवन का उद्देश्य है सेल्फ रियलाइजेशन। वहां जाकर के उन्होंने कठिन तपस्या की, लेकिन क्या हुआ, एक हृदय हृदय एक हिरण के बच्चे से आसक्त हो गए और आखिरी समय में हिरण के बच्चे का स्मरण किया उन्होंने, शरीर छूटा, अगला जीवन जो है हिरण का हो गया। लेकिन जो उन्होंने कृष्ण का स्मरण किया था अपने जीवन काल में, उस स्मरण के बाद से वो इस जन्म में, हिरण के जन्म में भी पिछले जन्मों का सारा उनका स्मरण बना रहा। तो अगर कृष्ण का स्मरण हमारा बनेगा तो हमें सब चीज़ें याद रहेंगी, और अगर कृष्ण का स्मरण नहीं होगा तो हम इस संसार में फंस के रह जाएंगे। चैतन्य चरितामृत में वर्णन भगवान करते हैं किस प्रकार से भगवान ने ये शब्द कहे हैं, कृष्ण भूलिया जीव भोग वामसा करे। कृष्ण को भूल के जीव इस संसार में भोग विलास करता है। पाछे ते माया तारे झापटिया धरे, माया के प्रभाव से कष्ट भोगता है, सब कुछ भूल के रखता है। तो अगर कृष्ण को हम याद करेंगे, कृष्ण स्मरणम, तो हम देख सकते हैं कि हमें हर चीज याद आएगी। हम हर प्रकार से सामर्थ हो जाएंगे कई चीज़ों को अपने ध्यान में रखने के लिए। और अगर भाग्यशाली रहे, भगवान की कृपा रही, तो हम सारे जन्मों का याद कर ले जाएंगे। शास्त्र में हम देखते हैं किस प्रकार से लोग जो हैं, बड़े-बड़े महात्मा मुनिगण, उनको त्रिकालदर्शी कहा गया है। मतलब तीनों कालों का देख सकते हैं। वो पिछले जन्म का भी याद है उनको, अगले जन्म का भी याद रहेगा, इस जन्म में जो हो रहा है वो भी याद रहेगा। तो उस विस्मरण ये भगवान के द्वारा बनाया हुआ एक तरीका है और इसका मुख्य कारण यही है कि हम इस संसार में अपना जीवन व्यतीत करें, अपने कर्मों को भोगें और पिछला ना याद करें, जिससे हमें डर होएगा, भय होगा, हम कार्य नहीं कर सकते हैं। तो स्मरण कृष्ण का करना है जिससे ये स्मरण विस्मरण खत्म हो जाए एक ही बार में। मनुष्य जीवन इसीलिए मिला है। आप अगर कृष्ण का स्मरण करना चाहते हैं, बड़ा सरल तरीका जगत गुरु श्रील प्रभुपाद जी ने बताया है चैतन्य महाप्रभु के आदेश पे, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare। जीवन में थोड़ा समय रोज निकालिए महामंत्र के स्मरण करने में। आप देखिए आपका विस्मरण जो है कभी भी नहीं होगा। अच्छी चीज़ें स्मरण में आएंगी और जीवन आपका धन्य होगा। हरे कृष्ण।